तो आज हम बात करने वाले हैं कैसे हैं Dr. Strange और Spider-Man भाई यानि कि Dr. Strange और Spider-Man के फादर हैं सेम तो बात करते हैं सबसे पहले Dr. Strange के बारे में तो Dr. Strange का सबसे पहला Comic Appearance हुआ था 1963 में और Dr. Strange का सबसे पहला Movie MCU में आया था Dr. Strange जो की रिलीज हुआ था 2016 में और अब बात करते हैं Spider-Man के बारे में तो Spider-Man का सबसे पहला Comic Appearance हुआ था 1962 में और Spider-Man का सबसे पहला MCU का मूवी था जो की रिलीज हुआ था 2017 में तो चलिए अब बात करते हैं कि कैसे हैं दोनों ब्रेदर्स तो Dr. Strange को बनाने वाले यानि कि उनकी जो Creator है उनका नाम है Steve Ditko जिन्होंने Stan Lee के साथ मिलकर Dr. Strange को कम्प्लीट किया था और अगर वही पर हम बात करें Spider-Man के बारे में तो Spider-Man को भी बनाने वाले Steve Ditko थे जिन्होंने Stan Lee के साथ मिलकर इस प्रोजेक्ट में काम किया था तो देखा जाए तो Spider-Man और Dr. Strange बहुत सारे कामिक बुक्स और मुवीज में साथ अपियर हो चुके हैं तो Steve Ditko ही है जिन्होंने ये दोनों कारक्टर को बनाने में मदद किया और देखा जाए तो ये ही उनके फादर भी हैं तो हो गये ना दोनों भाई-भाई तो देखा जाए तो ये दोनों एक ही creator के बनाए हुए है और देखा जाए तो ये उनके फादर भी है तो थैंक यू अगली वीडियो में मैं फिर से मिलूंगा